अब तक लाखों लोगों ने ग्यारह बज के ग्यारह मिनट का मैजिक देखा है, इसका एक्सपीरियंस भी शेयर किया है और सबकी बहुत बड़ी बड़ी इच्छाएँ पूरी हुई हैं। ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर ऐसा क्या होता है? मैं इससे पहले वाले दो वीडियो इसके ऊपर बना चुकी हूँ और बहुत ज़्यादा प्यार आप लोग दे रहे हैं, जिसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। Thank you so much इतना प्यार देने के लिए, इतना सपोर्ट करने के लिए, इतना रिस्पेक्ट देने के लिए थैंक यू. इस वीडियो में आप यही जानने वाले हैं कि ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर एक दुनिया का सबसे शक्तिशाली मंत्र सिर्फ ग्यारह बार बोल देंगे तो आपकी इच्छा ज़रूर पूरी होगी। फर्स्ट टाइम में नहीं हो पा रहा है तो समझ लीजिए कि आपके अंदर रुकावटें हैं, नेगेटिविटी है, उसकी वजह से आपकी इच्छाएँ मैनिफेस्ट तो हो रही हैं लेकिन थोड़ा सा टाइम लग रहा है। मैं बार बार आप लोगों को अलर्ट कर रही हूँ कि इस प्रोसेस को रोकना नहीं है। फर्स्ट दिन नहीं हुआ तो क्या, सेकंड दिन फिर करेंगे, थर्ड डे करेंगे, फोर्थ डे करेंगे, होगा ज़रूर, इसकी गारंटी मैं देती हूँ, ज़रूर होगा, क्योंकि आपको पता नहीं है इसका डिटेल। ये इतना मैजिकल टाइम होता है, इतना मैजिकल टाइम होता है, आप यूँ समझ लो कि जैसे हम ह्यूमन है ना, इधर उधर सब लोग फैले हुए हैं, कोई तो लाइन बाय लाइन खड़ा नहीं है किसी चीज़ को देखने के लिए, लेकिन ये ऐसा समय होता है ना कि सारी शक्तियाँ लाइन बाय लाइन हो जाती हैं और उस समय बहुत हाई वाइब्रेशन रहता है। और जब इस टाइम पर यूनिवर्स का डोर ओपन होता है, इस टाइम पर आप एक बार जाके मेरे कहने से अपने टेरेस के ऊपर जाइए, यानी अपने छत के ऊपर जाइए और आसमान की तरफ ध्यान से देखिए, मन को बिल्कुल शांत करके देखिए, आपको बहुत पॉजिटिव फील होगा, यकीन मानिए। और अगर उस टाइम पे आपने अपनी इच्छा विजुलाइज कर ली, फर्स्ट दिन हो सकता है कि आपको लगे कि अरे ये तो काम नहीं किया, लेकिन बहुत लोगों की इच्छाएँ दो मिनट के अंदर मैनिफेस्ट हुई है, सीरियसली बता रही हूँ। और मैं दूसरों के छोड़ दीजिए, मैंने खुद किया है। मैं जब तक एक्सपीरियंस नहीं करती हूँ आप लोगों के साथ शेयर करना पसंद नहीं करती हूँ, क्योंकि झूठ-मूठ का किसी को भ्रम में रखना, झूठ बोलना, बहलाना, ये सब मुझे खुद पसंद नहीं है, क्योंकि मैं भी इस दौर से गुजरी हूँ, आज मैं यहाँ पर पहुँच पाई हूँ। तो मुझे अच्छे से पता है कि जब हम बहुत ज़्यादा नेगेटिव होते हैं, हर तरफ से प्रॉब्लम्स, और उस बीच में हमें कुछ पॉजिटिव चाहिए होता है या हमारी कोई विश चाहिए होती है हमें कि जल्दी से पूरी हो जाए, और वो नहीं होती है। हम बहुत सारी टेक्निक फॉलो करते हैं, मंत्र जाप करते हैं, रिचुअल करते हैं, एंजल नंबर्स यूज़ करते हैं, और जब नहीं होता है ना काम, तो हम सारी चीज़ों से निराश होने लगते हैं।
लेकिन आपको पता है, आप जो भी करते हैं ना, वो सारी चीज़ें आप तो भूल जाते हैं करके, आप चाहे दो दिन कर रहे हैं, एक दिन कर रहे हैं, चार दिन कर रहे हैं, इक्कीस दिन कर रहे हैं, फिर भी नहीं हुआ, आप शायद भूल जाते हैं कि हाँ मैंने ये चीज़ किया, अब मेरी इच्छा पूरी नहीं होगी। लेकिन यूनिवर्स इस चीज़ को नहीं भूलते हैं, आपकी वो वाइब्रेशन ना यूनिवर्स तक जाती है। और क्योंकि आप लौट जाते हैं ना कि मैं तो नेगेटिव हूँ भाई, मेरी तो इच्छा पूरी नहीं होगी, तो भले ही थोड़ी देर से होती है, लेकिन आपकी वो इच्छा ज़रूर पूरी होती है गाइस। इसलिए मैं बार बार कहती हूँ कि जब आप ग्यारह बज के ग्यारह मिनट वाला प्रोसेस शुरू करते हो ना, प्लीज़ हार नहीं मानना है, किसी कीमत में हार नहीं मानना है। चाहे आप साथ में कोई टेक्निक कर रहे हो, रिचुअल कर रहे हो, वो करो, लेकिन ये काम आपको ज़रूर करना है। ये आप अपने लाइफ का पार्ट बना लो, ठीक है। आपकी एक इच्छा पूरी हो जाती है ना, अब उसको आप छोड़ दो, आप दूसरी इच्छा के लिए कर सकते हो, लेकिन करना ज़रूर है। मैं आप लोगों को बार बार कह रही हूँ, इससे अच्छा टाइम आपको मिल ही नहीं सकता है। एक और समय है जब आप अपनी विश को फुलफ़िल कर सकते हैं, और वो है सुबह में, मॉर्निंग में तीन बज के बीस मिनट से तीन बज के चालीस मिनट, इस बीच आप जो सोचेंगे वो होगा। फिर से वही चीज़, अगर फर्स्ट दिन आपको नहीं एक्सपीरियंस हुआ कि हाँ चीज़ें हो रही हैं, सेकेंड डे, थर्ड डे, ऐसे करते रहिए। एक दिन आप देखेंगे कि इतना बड़ा कुछ हो गया जो आपने सोचा भी नहीं था। फ़िलहाल मैंने बहुत समझा लिया, शुरू कर लेते हैं वीडियो को। हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। कैसे हैं आप सब? मुझे जानना अच्छा लगता है। आप लोग बताते हैं हम ऐसे हैं, यहाँ से हैं, वो पढ़ के मुझे बहुत खुशी मिलती है। और आप लोग कहाँ से हैं, अपने सिटी का नाम ज़रूर कमेंट में मेंशन कीजिएगा। तो आज की वीडियो में आप जानने वाले हैं ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर अपनी विश के साथ एक मैजिकल मंत्र ग्यारह बार बोलेंगे। जो पहले वाले वीडियो में मैंने मंत्र बताया था वो भी बहुत मैजिकल है, बहुत ज़्यादा, कोई सीमा नहीं है उसके मैजिक की। और जो मैं अब भी शेयर करने जा रही हूँ दूसरा मंत्र, ये भी बहुत ज़्यादा मैजिकल है। मतलब कहते हैं ना कि किसी चीज़ को आप आकर्षित करना चाहते हो अपनी तरफ, कोई भी चीज़, जॉब है, पैसा है, कोई पर्सन है, कोई सिचुएशन है, कुछ भी, एनीथिंग, आपके लिए ये मंत्र इतना मिरेकुलस तरीके से वर्क करता है कि आपको अंदाज़ा नहीं है। बस करना क्या है कि आप जब ये चीज़ कर रहे हो ना, आप अपनी विश बोल रहे हो ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर मंत्र बोल रहे हो, उसके बाद let go कर दो यार, भूल जाओ एकदम, उसको चेज़ मत करते रहो, कब होगा कब होगा कब होगा। जब आप किसी का पीछा करते हो तो वो चीज़ें आपसे दूर भागने लगती हैं, तो ये नहीं करो। मेरे पास ना इंस्टाग्राम पे एक कमेंट्स आया था कि मैं अपना एंजल नंबर पता नहीं कितने दिनों से लिख रहा हूँ, चौदह या पंद्रह दिनों से, और 21 दिन हो जाएगा तो मेरी विश फुलफ़िल होगी कि नहीं। ऐसे नहीं करना है गाइस, ऐसे नहीं करना है। आप लिखते रहो ना, क्या फ़र्क पड़ता है, लिखते रहो। आप एक दिन देखोगे कि आपने जिस वजह से लिखना शुरू किया था वो वजह तो कब की पूरी हो चुकी है, बल्कि उससे हज़ार गुना ज़्यादा आपको मिल गया है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस तरह की वीडियो के लिए सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा और जब भी आप सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब भी मैं जब भी न्यू वीडियो अपलोड करूँगी ना तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा और सबसे पहले आप वीडियो का बेनिफिट ले पाएंगे। जैसा कि मैंने फर्स्ट और सेकेंड वाली वीडियो में बताया था, सेम प्रोसेस आपको करना है। अपनी विश आपको लिख लेनी है। इस बार हम रेड कलर का पेन यूज़ करने वाले हैं, तो आप अपनी विश लिखेंगे 11 बार रेड कलर के पेन से, यानी लाल रंग के कलम से आपको अपनी इच्छा लिखनी है प्रेजेंस में। प्रेजेंस में मतलब जैसे कि आपकी इच्छा पूरी हो गई है। बहुत लोगों का कमेंट्स था मैरिज के लिए किस तरह से लिख सकते हैं। अगर आपको लव मैरिज चाहिए, आकर्षित करना है, तो आप लिख सकते हैं thank you thank you thank you universe, मेरा और इस पर्सन का मैरिज सक्सेसफुली हो चुका है सबकी मर्ज़ी से, मैं बहुत खुश हूँ, thank you thank you thank you. इसको आपको 11 बार लिखना है और रेड कलर के पेन से लिखना है। इसके अलावा आप जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, ऐसे आप कलर थेरेपी भी इसमें लगा सकते हैं। अगर आप ग्रोथ चाहते हैं, मनी चाहते हैं, अबंडेंस चाहते हैं, बहुत सारी न्यू अपॉर्चुनिटी चाहते हैं, तो इसके लिए आप ग्रीन कलर के पेन से लिखेंगे तो आपको बहुत जल्दी फ़र्क दिखेगा। अब आप लोग ये मत पूछिएगा कि क्या हम इस तरह की विश पूरी कर सकते हैं, क्या हम दूसरों के लिए कर सकते हैं, क्या हम अपनी हेल्थ के लिए कर सकते हैं। हाँ भाई, आप हर चीज़ के लिए कर सकते हैं। दुनिया में ऐसी कोई चीज़ ही नहीं है जिसके लिए आप इस टेक्निक को नहीं कर सकते। कर सकते हैं। क्या मैं पीरियड्स में हूँ, कर सकती हूँ? नो डियर। अगर आप महिला हैं, पीरियड्स में हैं, तो आप क्या करेंगी, अपने विश को 11 बार आप प्रेजेंस में बोलेंगी, मंत्र का जाप मत कीजिएगा, ठीक है। आप स्विच वर्ड चैंट कर सकती हैं, divine count now, divine count now. तो अब आप लोगों ने अपने विश को लिख लिया अपनी पर्सनल जर्नल डायरी या कॉपी के ऊपर, किसी भी चीज़ के ऊपर आपको लिखना है। लिखने के बाद पहले ही लिख लेना है ताकि ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर आप पूरी तरह से ध्यान में हो कि हाँ मुझे अपनी विश इस तरह से विजुलाइज़ करनी है। तो आपने पहले ही लिख लेना है अपनी विश को, 11 बार लिखना है। 11 बार लिखने के बाद जैसे ही ग्यारह बज के ग्यारह मिनट रात में करना है, ठीक है। आप चाहें तो दिन में भी कर सकते हैं, दिन में करें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि दिन का समय भी ग्यारह बज के ग्यारह मिनट बहुत मैजिकल है। लेकिन जो रात का समय है उसे आपको किसी भी कीमत में मिस नहीं करना है। आपको पहले से ही अलार्म लगा के बैठ जाना है। जैसे ही ग्यारह बज के ग्यारह मिनट हो, अपने विश को देखिए क्या लिखा है आपने, अब आप विजुलाइज करना शुरू कीजिए और साथ में मंत्र बोलना है आपको, ओम क्लीम कृष्णाय नमः, ओम क्लीम कृष्णाय नमः। ये मंत्र आपको 11 बार बोलना है। उसके बाद आप चाहें तो जिस पेपर पर आपने लिखा है उसे अपने सिर के नीचे रख के, यानी पिल्लो के नीचे रख के सो जाइए। लगातार 11 दिन तक ज़रूर कीजिए ये काम। अगर आपकी विश फर्स्ट दिन में ही पूरी हो जाती है तो भी आप 11 दिन तक करते रहें, ताकि आपकी जो इच्छा है पूरी हो गई है, आपकी लाइफ में आ चुकी है, उसे आप खो ना दें, ठीक है। तो जो आप कर रहे हैं उसे कंटिन्यू 11 दिन तक करना ही है। ऐसा नहीं है कि इच्छा पूरी हुई तो आप चीज़ों को भूल जाओ, यूनिवर्स को भूल जाओ। और करके देखिए, अपना एक्सपीरियंस हम मेरे साथ शेयर कीजिएगा। मैंने जो कहा है ना कि टेरिस के ऊपर जाके एक दिन ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पर एक्सपीरियंस ज़रूर कीजिएगा, आपको कैसा फील होता है। अगर आपका मन बहुत पॉजिटिव हो जाए तो क्या कीजिए, अपने दोनों हाथों को ऊपर उठाइए यूनिवर्स की तरफ और दिल से थैंक यू बोलिए। इसके साथ अपने विश बोल सकते हैं। करके देखिए, बहुत मज़ा आने वाला है, सीरियसली बता रही हूँ। अगर आपने एक एक शब्दों पर भरोसा कर लिया ना तो ज़िंदगी बदल जाएगी। क्योंकि मैं सिर्फ लोगों का एक्सपीरियंस नहीं बता रही हूँ, बल्कि मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है, मेरी ज़िंदगी बदली है, आपकी भी बदलेगी। करके देखिए। और लास्ट डे इस पेज को आप चाहे तो ज़मीन के अंदर दबा दें या फिर बहते हुए पानी में डाल दें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद का ध्यान रखिए, सेल्फ लव कीजिए और इस तरह की वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों की मनोकामनाएं पूरी हो। गाइस, जितना ही आप लोगों का अच्छा चाहोगे उतना ही आपकी ज़िंदगी में अच्छी अच्छी चीज़ें आकर्षित होके आएंगी। तो करके देखिए, बहुत मज़ा आएगा। खुश रहिए आप सभी। God bless you and thanks for watching. Bye.